ये hathi सनक गई है एकमा बाजार पे।
ये कोमल हाथ पाँच घंटे तक कठोर रस्सी को पकड़े रखा।
बिल्कुल सर।
और मैं क्या बताऊँ।
मेरे को इसलिए डर नहीं लग रहा था, मेरे को थोड़ा थोड़ा अंदर से डर लग रहा था।
हाँ।
मेरे को इसलिए डर नहीं लग रहा था क्योंकि मैं अपना तो जान दे सकती हूँ, पर मैं मेरे पापा मेरे से बहुत प्यार करते हैं, इसलिए मेरे को पापा का टेंशन था, पापा या कुछ ना हो जाए या हमको कुछ ना हो जाए।
सा एक जगह था, वहीं पर एक चिमनी था और उसके बगल बगल में वो था, पेड़ थे, दो दो पेड़ में उसको बाँध दिए।
हम्म। हम्म।
तो फिर हम लोग को उतार के एक जो पीछे बैठे हुए थे अंकल, वो हमें लाए, आधा दूर छोड़े, आधा दूर से मुझे रास्ता पता था, तो फिर मैं आई और फिर आधा दूर से एक अंकल पापा जी के फ्रेंड्स वो हमें गाड़ी से यहाँ लेके आए।
हम्म। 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 हम्म।
फिर मैं पापा से बात करी, है ना, फिर मुझे रोना आ गया था बात की।
हम्म। हम्म। यानी कि अपने जान का फिक्र आपको नहीं था एक परसेंट।
नहीं, उतना नहीं था मेरे को मेरे को जबकि मेरे पास एक छोटी बहन थी, मुझे अपना उतना ज़्यादा फ़र्क नहीं था, मुझे इसका था।
हम्म। हम्म।
मेरे को तो अगर अगर ये नहीं रहती ना तो मैं तो आराम से उतर जाती, लेकिन ये थी ये थी तो मेरे को अगर ये नहीं उतर पाती फिर, है ना, मैं तो कूद जाती, मैं कूदने का कोई दिक्कत नहीं।
हम्म। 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 इतना एक्सपीरियंस है।
हाँ है, लेकिन क्या बोलते हैं, ये थी, ये नहीं कूद पाती और इसको फिर मैं अकेले नहीं छोड़ सकती थी, इसीलिए मैं इसको छोड़ दी।
हम्म। हम्म। उसको उठाइए ना। हम्म। अच्छा ये बताइए कि आपकी बहन बोल रही है कि मुझे डर नहीं लग रहा था, मेरे को डर था अपनी छोटी बहन को, लेकिन छोटी बहन बोल रही है कि पापा जी का मुझे डर था, आपको क्यों नहीं डर लग रहा था?
मेरे को इसलिए डर नहीं लग रहा था, मेरे को थोड़ा थोड़ा अंदर से डर लग रहा था।
हाँ।
मेरे को इसलिए डर नहीं लग रहा था क्योंकि मैं अपना तो जान दे सकती हूँ, पर मैं मेरे पापा मेरे से बहुत प्यार करते हैं, इसलिए मेरे को पापा का टेंशन था, पापा या कुछ ना हो जाए या हमको कुछ ना हो जाए, क्योंकि हम पापा से प्यार करते हैं और पापा हमसे प्यार करते हैं।
अरे वाह। कितने साल उम्र है आपका?
मेरा सिक्स साल।
सिक्स साल। और आपका उम्र?
Ten years.
Ten years. देखिए कि छः साल की बच्ची बता रही है कि मुझे इतना बड़ा टेंशन था कि मेरे पापा को कुछ ना हो जाए। बच्ची बैठी थी हाथी पे, लेकिन बच्ची को डर ये सिर्फ था कि मेरे को कुछ हुआ या ना हुआ, लेकिन पापा को कुछ ना हो जाए। और देखिए पिताजी के आंखों में आंसू झलक रहा है, पिताजी आज रो रहे हैं, रो रहे हैं इसलिए कि क्योंकि मेरे बेटा मेरे सामने है, मेरी बच्ची दोनों सामने है, और यह दोनों बच्ची मेरा बेटा है, मेरा फ्रेंड है, मेरे मम्मी पापा है, और दोनों मेरा माने सब कुछ मेरे बेटा ही है। और आज ये लोग नहीं है तो हम नहीं है। लेकिन समझिए एक छोटे छोटे मासूम बच्चे कल पाँच घंटे साढ़े पाँच घंटे pagal hathi का सामना करके आज सबके सामने है।
अब
कहीं ना कहीं ईश्वर का देन है, और आज ईश्वर नहीं होते तो शायद कुछ नहीं होता। और कहीं ना कहीं ईश्वर के साथ साथ उस पिलवान का है, और पिलवान के साथ साथ इन पिता का है जो पिता आज रो रहे हैं। दिखाइए सर, देखिए पिता किस तरीके से रो रहे हैं।
सर सब कुछ ठीक है सर, आज आपकी देन है सर, आज आप लाखों लोगों की आप आंसू पोछे हैं, कहीं ना कहीं उन, उन सबों को दुआ है कि आपके बच्चे आपके साथ हैं।
अब अब मुझ
मैं तो निःशब्द हूँ अभी फ़िलहाल।
हम्म।
और कहीं ना कहीं मैंने जो हिम्मत दी इनको, वो मुझसे दस कदम आगे निकल गए मेरे बच्चे, क्योंकि मैं हिम्मत स्वयं हार रहा था।
जी। हाँ। हम्म।
जिस दौरान मैं इनको देख रहा था उस वक्त तक तो मुझे हिम्मत थी कि मैं इन्हें देख पा रहा हूँ एटलीस्ट।
हम्म। जी।
जब ये नहीं दिखे तो फिर मुझे समस्या होने लगी और फिर उस दौरान इन्होंने अपने जिगर का इस्तेमाल किया, अपने डेयर का इस्तेमाल किया, तो दस कदम सौ कदम मेरे से आगे मेरे बच्चे निकल गए हिम्मत में।
हम्म। जी बिल्कुल बिल्कुल
और सर ये कोमल हाथ पाँच घंटे तक कठोर रस्सी को पकड़े रखा और मैं क्या बताऊं,
बिल्कुल सर, बहुत बड़ी बात हुआ सर।
निःशब्द सर।
कल एक कोमल हाथ जिसकी सर एक रस्सी अगर हम लोग से नहीं हो पाएगा, आप भी सोच नहीं सकते हैं सर कि पाँच घंटे उस तरीके से एक रस्सी को पकड़ के लगातार सामना करे, वो भी pagal hathi का। लेकिन आज आपके बच्चे आपसे भी आगे निकल गए। क्या बोल रही थी आप बाबू?
अब मुझे समझ में आया कि ज़िम्मेदारी क्या होती है। जैसे हाँ, हम लोग के लिए पापा जी कुछ भी छोड़ देते थे। पापा को भी पसंद है चॉकलेट्स, लेकिन पापा जी कभी कभार अपने लिए भी खरीदते थे, कभी कभार नहीं खरीदते थे, है ना।
हाँ। हम्म।
तो अब मुझे समझ में बड़े का ज़िम्मेदारी क्या होता है। कम पड़ जाता था ना, जैसे कि कभी कभार नहीं खरीद पाते थे, तो अपना छोड़ के इसको दे देते थे कुछ भी चीज़।
हम्म। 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 हम्म, हम्म।
तो अब मुझे समझ में आया कि बड़े का ज़िम्मेदारी क्या होता है, कि अपना छोड़ के पापा जी जैसे हम दोनों को ध्यान देते थे, वैसे ही मैं भी अपना छोड़ के अपनी बहन का ध्यान दी।
हम्म। अरे वाह, देखिए जिम्मेवारी क्या होता है, इन दस साल की बच्चियों से अब हम लोग को सीखना पड़ेगा और सीखना चाहिए। और देखिए उम्र नहीं होता है कि ए, बड़े लोग ही छोटे को समझा, अ, स-, अथी सिखाए बताए, ऐसा कुछ नहीं होता है। हर कोई किसी न किसी व्यक्ति को बता सकता है, सिखा सकता है। लेकिन कल बच्ची को भी जो अब घर पे जो रोज लड़ाई करती थी, बोलती थी कि बहन तुम मेरे सामने मत आओ, वो बहन कल अपना जान को फिक्र ना करके छोटी बहन का रक्षा की। क्या बोलिएगा उस पहलवान का जो आप लोगों को लगातार एक कोऑपरेट किया और बोला कि बाबू तुम लोग को डरना नहीं है, घबराना नहीं है, हम तुम्हारे साथ हैं, उनके लिए क्या बोलिएगा बाबू?
कि उन लोग बहुत अच्छे इंसान हैं। वो वो चाहते थे कि हमारे पर केस ना हो और मैं भी चाहती हूँ कि उनके ऊपर केस ना हो।
हम्म।
वो हमारा बहुत अच्छे से ख्याल रखे हैं।
आप सर क्या बोलिएगा, जाते जाते क्या बोलिएगा उन तमाम लोगों के बारे में, और जो लोग अपने बच्ची को, बेटी को बेटी मानकर कुछ सिखाते नहीं है, कुछ बताते नहीं है, कुछ करने नहीं देते हैं, उन तमाम लोगों को क्या बोलिएगा सर?
आ, मैं यही कहना चाहूँगा कि कहते हैं कि बड़े भाग्य से पुत्र का जन्म होता है और सौभाग्य से पुत्रियों का जन्म होता है।
जी।
तो सैकड़ों भाग्य हैं मेरे पास कि दो पुत्रियों से नवाजा ईश्वर ने।
जी।
कल कुछ पल के लिए मुझे ऐसा लगा कि क्या होगा मेरी लाइफ में, मेरे बच्चे ये सब मेरे <laughs> अगल बगल के हैं जो फ्रेंडली मेरे साथ रहते हैं।
जी।
शायद अपने पिता और माता के पास भी ये बच्चे जो हैं आप देख पा रहे हैं ठीक पीछे जो खड़े हैं, बैठे हैं, उससे कहीं ज़्यादा मुझसे फ्रेंडली रहते हैं।
जी। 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 बिल्कुल।
और मैं उन माँ बाप को भी यही कहना चाहूँगा कि अपने बच्चों को फ्रेंडली रखें, डांट फटकार और अनुशासन भी ज़रूरी है, क्योंकि अनुशासनहीन बच्चे कहीं ना कहीं तरक्की के बाधक हैं।
जी। जी। बिल्कुल सर।
तो घर में एक अनुशासन का बने रहना ज़रूरी है, कितने बजे सोना है, कितने बजे उठना चाहिए।
जी। जी। जी।
मोबाइल जो हैंडसेट एंड्रॉयड है, देखिए इसके घातक भी रिज़ल्ट सामने आ रहे हैं, तो उससे भी दूरी बनाई रखनी है।
जी। जी, बिल्कुल।
थोड़ा सा टाइम पास का एक संसाधन हो सकता है, किंतु सब कुछ नहीं हो सकता।
जी। जी। बिल्कुल सर।
ये सारी चीज़ें पालकों को सोचनी होंगी। बच्चों के ज़िद के आगे हम, बच्चा जहर भी मांग देता है, उसे पता नहीं, तो क्या हम जहर परोस देंगे?
बिल्कुल। नहीं।
ये आज के डेट में एंड्रॉयड मोबाइल जहर ही जैसा काम करता है।
बिल्कुल सर।
इसके रेडिएशन बहुत घातक होते हैं, ये माइंड पर और हार्ट पर असर करता है।
जी।
तो मैं उन पालकों से निवेदन भी करूंगा कि वे इस तरह से रेडिएशन वाले मोबाइल, जो खासकर एंड्रॉयड मोबाइल है, वो कीपैड से सौ गुना ज़्यादा रेडिएशन छोड़ते हैं, तो उससे भी दूरी बनाएं।
बिल्कुल सर। जी। बिल्कुल, रेडिएशन सर।
और उन माताओं से भी निवेदन है कि अपने बच्चों का ध्यान मोबाइल को साइड में रख कर दें, क्योंकि मोबाइल एक निर्जीव चीज़ है और जिस पे आप देख रहे हैं वह आपके मायने नहीं रखता, आपके बच्चे आपका मायने रखते हैं।
बिल्कुल।
तो इन मोबाइल को दरकिनार कीजिए और बच्चों में एक ऐसी चीज़ें लाने का प्रयत्न कीजिए जो आपके हैंडसेट में नहीं है।
बिल्कुल सर। जी। बिल्कुल सर।
आप जब तक उनके साथ खुद नहीं खेलिएगा, खुद नहीं उनके साथ जूझिएगा।
जी।
मैं ड्यूटी से आता हूँ सर, तो मैं कभी गधा बनता हूँ, कभी घोड़ा बनता हूँ, और सर मैं खेलता हूँ इनके साथ में।
हम्म। जी।
और खेलने के बाद एक फ्रेंडली माहौल सा उत्पन्न कर करते हैं।
जी।
और मेरे बिटिया को मैंने कहा है कि आप पढ़ने का एक जो समय होता है वह ज़्यादा नहीं लें,
जी। बिल्कुल।
पापा जी हम
कम समय पढ़ें,
हम्म।
पापा जी हमको कभी दबाव नहीं देते थे, पढ़ाई करो पढ़ाई करो पढ़ाई करो।
हम्म।
नहीं, पढ़ाई करो बेटा, फिर थोड़ा सा खेल लो, मूड फ्रेश कर लो।
खेल।
पापा खुद मूड फ्रेश करते थे, हम लोग को ट्रिक बताते कि कैसे याद करना था बड़े बड़े क्वेश्चंस को, है ना।
हम्म। हम्म।
पापा पढ़ाते थे, पढ़ाई टाइम थोड़ा गुस्सा होते थे, उसके बाद फिर बेटा एकदम फ्रेंडली हो जाते थे पापा जी।
हम्म। फ्रेंडली हो जाते थे।
हाँ।
पापा डांटते हैं तो अच्छे के लिए डांटते हैं।
हाँ, डांटते हैं तो?
हाँ, अच्छे के लिए डांटते हैं।
अच्छा, और खेलते हैं तो?
खेलने में तो प्यार ही करते हैं।
प्यार करते हैं।
हाँ।
पापा के लिए क्या बोलिएगा बेटा जी?
पापा बहुत अच्छे हैं। पापा को हर दिन जिंदा रखना, कभी मारना नहीं।
मारना नहीं। और ऐसा पापा
सबको मिलना चाहिए।
सबको मिलना चाहिए। देखिए, यह जो बच्ची की कल साथ में जो pagal hathi ने एक ऐसा रौद्र रूप दिखाया कि आपके साथ भी अगर ऐ- ऐसा घटना होता तो आपका भी होश उड़ जाता। लेकिन कहीं ना कहीं बच्ची अपने आप को कंट्रोल कर पाई, हाथी का सामना की और बहुत सारे लोगों को हाथी ने चोट पहुंचाने की कोशिश किया, लेकिन उस पर बैठे पहलवान ने काफ़ी उन्होंने ऐसा अपने आप में एक जहन दिखाया कि नहीं, ऐसा नहीं होनी चाहिए और उन्होंने कम से कम 15-20 किलोमीटर तक ले हाथी को नियंत्रण में रखने की काबू में किया, लेकिन कहीं ना कहीं जाकर बच्ची को सही सुरक्षित देख पा रहे हैं आप लोग। बाकी बस यही कहेंगे कि अगर बच्ची के साथ आप लोग भी अगर कहीं भी जाते हैं मेला या कहीं भी, तो अब हाथी से आप लोग पगलपंती मत कीजिएगा। और यह महावीरी जो झंडा हमेशा निकलने निकलता है और निकलना चाहिए, कोई दिक्कत नहीं है, निकले, लेकिन उसमें हाथी घोड़ा वाला जो सीन है शायद नहीं रहेगा, तो ऐसा आने वाले इन फ्यूचर में कोई घटना नहीं घटे। बस यही कहेंगे कि जितने लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, वीडियो को शेयर कीजिए। और यह वीडियो काफ़ी सोशल मीडिया पे वायरल चल रहा है, काफ़ी ट्रेंडिंग में चल रहा है कि जो बच्ची, दो बच्ची के साथ जो कल घटना घटा है, इन फ्यूचर किसी के साथ ना हो। तो बस यही कहेंगे फिर से वही कि अगर कोई भी मेला हो, कोई महावीरी झंडा हो या कोई भी फेस्टिवल हो, उसमें हाथी का जुलूस नहीं होना चाहिए। बस यही कहेंगे कि बस बच्ची के लिए एक बार कमेंट में लिखिए, कुछ भी लिखिए, बस बच्ची के लिखिए। और छोटे छोटे मासूम बच्ची के बारे में आप लोग क्या कहना चाहते हैं, थोड़ा सा कमेंट कीजिए। जय हिंद।